दोस्तों अभी हमने पुछ टाइम पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें उने बताया था कि घर के अंदर साओ्थ वैस्ट कोर्नर साओ्थ वैस्ट में टॉइलेट और नोर्थ एस्ट में टॉइलेट उस वीडियो को देखके एक दोस्त का कमेंट आया था वर्टसप पे मेरे को वो बोल रहा था कि मैं किराई पे रहता हूँ और हमारे गर में यही सेम प्रोब्लम है और उनके गर में काफी टाइम से बीमारियां परिशानियां मुसीबिते चली हुए और अब तो उनको यह मैसस होने लग गया है कि उनके गर में किसी भी तरह की कोई ओपरी हवा है वो बोला कि मैंने घर चेज करने के लिए सोचा तो मैंने दो-चार घर देखे और किसमत देखें आप उसको उन घर के अंदर वो ही सेम यह तोईलिट डिए सौथ वैस्ट के अंदर ही उसको वो टॉइलिट मिला हर घर के अंदर जो भी घर उसने साउथ वैस्ट में इसको ट्उयलिट मिला देखेंगे आप किसमत और करम ईसमें आइसा कोई जूट नहीं है कि किसी भी तरह कोई ठगी नहीं है कि आप सोलते हैं कि ऐसा कुछ नहीं होता है इसमें 100% चीज़े काम करती है वरक करता है वास्तू और अब वो दोस्त परिशान है कि अब मैं क्या करो मैंने जो घर देखे हैं वो साउथ वैस्ट के ही मिल रहे हैं जिसमें साउथ वैस्ट में टोइलेट है मैं आपको एक बात बदा दूँ अगर बाई चांस साउथ वैस्ट में टोइलेट है अगर आप उसे तुड़वाने की कोशिश भी करेंगे उसे आपको उसे हटाने की कोशिश करेंगे तो गाइस वह नेगटिव अनरजी है वहांके वह आपको हेंड़र परसेंट हीट करती है आपके घर में किसी भी द्रयाका लड़ाई जगडा कलेश या कोई ऐसी अनोनी घटना हो जाएगी जिससे कि आपको वह टोइलेट वहां से में रहते हैं जिसमें साउथ वेस्ट में टोइलेट है या नोर्थिस्ट में टोइलेट है खासकर साउथ वेस्ट में टोइलेट है वो बहुत ही खतरनाक है तो आप कोशिश करें और ये बात किसी से मत कहेंगे मैंने घर चेंज करना है या कहीं ओशिफ्ट होने वालना हो इ जी ये घर change करना है और किसी को बिना पताए आप कोशिश करें घर shift करने के अगर आप किराए पे रहते हैं तो क्योंकि अगर आप किराए पे रहते हैं तो आपके लिए असान होगा घर shift करना लेकिन अगर south west में toilet होता है तो guys आगे भी जो भी आप घर देखेंगे किराए के ल जहां पर डाइरेक्शन चैक कर सकते हैं जहां पर आप देखेंगे कि आपको वहां पर टॉइलेट नहीं करना चाहिए जो बहुत ही रिस्क और बहुत ही खतरना कुति है माली जी मैप है यहां पर नौर्थ है इस्ट वेस्ट और साउथ आपको यहां पर किसी भी हालत में toilet क निरमान नहीं नहीं करना आपको घर के सैंटर में नहीं करना है कि ए overdose का आपको Ywahा ना क्वेस्ट निर्मान नहीं करना है यह सारे यह बहुत ज्यादार खतरनाक है को दोस्तों यह जो चीज़ें होती है दॉस्तिंधिकि कर्मों के I start से मिलते हैं इंसां लेकिन वास्तु के हिसाव से अगर थोड़ी सी कोशिश करेंगे, थोड़ी हिम्मत करेंगे, तो आप उन-चीज़ों पूड़ा जो भीमशान को थोड़ा, जो मुसीबते हैं आप कम कर सकते हैं, तो आप ट्राइ करें, अगर आप किराया के घर में रहते है तो कुछ ही दिनों के अंदर जो आपकी life के अंदर struggle मुसीबते चल रही थी किसी भी तरह की अंचाही मुसीबते आ रही थी एकदम खड़ी हो जाती है कोई मुसीबता के उन सब चीजों से आपको relief मिल जाएगा जो भी घर में किसी भी तरह की बीमारी चल रही थी जो आज चक डाइगनोज नहीं हुई आपकी बीमारी आप पता नहीं कितने ही डॉक्टरों के पास चलेगे तो उस बीमारी के अंदर भी आपको automatic कुछ दिनों के अंदर दिखेंगे आप चमतकारिक रूप से आपको बहुत जादा relief मिल जाएगा तो यह बहुत ही खतरनाख चीज़े होते हैं southwest का toilet आप इसे हलकी में ना लहीं अगर आप किसी ऐसे घर में रहते हैं अगर आपका खुद का घर है तो आप कोशिश करें उसे vacuum करने की और उसको आपको बहुत ही बड़े ध्यान से करना होगा क्योंकि उसका process असान नहीं होता जो भी उसको कोई remove करवाता है या फिर आप किसी वास्तु सास्तरी को बलाते हैं तो वो भी बहुत ध्यान से इस चीज़ों को साउथ वेस्ट की चीज़ों को handle करता है वात्रूम को टोवलेट को मासे अटाने के लिए तो गाइस जो भी लाइफ के अंदर जैसी भी आपकी मुसीपिते चल रही है अगर साउथ वेस्ट पे टोवलेट आता हो मान के चलेंगे उसकी वज़य से यह आपकी लाइफ में सब मुसीपिते हैं आप उससे चुटकारा पाएंगे चुटकारा पाते ही कुछी दिनों के अंदर आपको बहुत जाता आराम मिल जाएगा और अगर आपका कुछ डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में चोड़ना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स वर वचिंग फ्रेंड्स